Hello everyone, in EPS, today we will do chapter 4, word meaning of chapter 4, chapter name is family, types of family, relatives. First word is family, family मतलब होता है परिवार, next word is relatives, relatives मतलब सम्मन्धी, जो हमारे रिस्तेदार हैं उनको हम कहते हैं relatives. Parents मतलब माता पिता, माता पिता, father and mother को one word में हम कहते हैं एक शब्दों में कहेंगे हम parents. Grandparents मतलब दादा दादी या नाना नानी, अगर दादा तादी हो तो paternal grandparents, अगर नाना नानी हो तो maternal grandparents. Children मतलब बच्चे, child का plural, child मतलब एक बच्चा, children मतलब एक से जादा बच्चे, living together मतलब एक साथ रहना, remember, remember मतलब याद करना, nuclear family मतलब एकल परिवार, ऐसा परिवार जिसमें माता पिता और उनके एक या दो बच्चे हों, उनको nuclear family कहते हैं, joint family, joint family में चाचा चाची, ममी पापा, चाचा चाची, दादा दादी, सभी लोग एक ही साथ, एक ही family में रहते हैं, तो joint family मतलब संयूक्त परिवार. maternal मतलब मा से संबंधी जो भी रिस्तिदार हैं, वो maternal कहलाएंगे, जैसे कि मामा मामी, cousins, मामा मामी के जो बच्चे हैं, वो maternal कहलाएंगे, मौसी जो है, वो maternal है, मतलब मा से संबंधी जो भी relation है, वो maternal, paternal मतलब पापा से संबंधी जो भी रिस्तिदार है, वो paternal, जैसे कि चा आप इन सारे word meaning को इस page का screenshot ले लिजे या फिर वीडियो को pause करके वीडियो को रोक कर इसको लिख लिजे copy पे एवेस की copy पे और आज इसको ये word meaning याद करना है Thank you